इनकी कुंडली मेरे पास ये कुंडली है, कर्क लगन की कुंडली है और वर्तमान में इनको केतु में सूर्य चलता है और फरवरी से चंद्रमा चलेगा। और सूर्य की और चंद्रमा की जो स्थिति है और ये केतु की स्थिति है, ये बहुत बहुत अच्छी है। और केतु बदलाव लाता है, चेंज लाता है, एकदम ज़मीन से आसमान कर देता है और आसमान से ज़मीन कर देता है। तो केतु को हम ऐसे ही बोलते हैं, जो आसमान पे होते हैं वो ज़मीन पे आ जाते हैं, जो ज़मीन पे होते हैं आसमान पे आ जाते हैं। तो दोनों ही तरफ केतु का जो गति है वही गति चलती है। तो यहाँ पर जो केतु की गति है वो मेरे को ऊर्ध्वा ऊर्ध्व दिशा में जाती हुई दिखती है। और इस इलेक्शन का जो डार्क हॉर्स है, मैं इसमें akhilesh yadav को मानता हूँ।
तो आपको लग रहा है कि akhilesh yadav के लिए दो हज़ार बाईस अच्छा होगा, उनके सितारे इस वक्त आसमान में आसमान छुएंगे?
एकदम अच्छा होगा, क्योंकि आ, सरकार जो बनेगी वो अकेले शायद ना बन पाए किसी की भी, तो वहाँ पर खींचतान होगी और खींचतान कौन कर पाएगा यह फिर तय करेगा। लेकिन अखिलेश अखिलेश के सितारे अच्छे नहीं, इस समय बहुत अच्छे।
डॉक्टर गणेश, दो हज़ार बाईस में akhilesh yadav के सितारे अंकगणित के हिसाब से किस तरह के हैं? क्या उनको फेवर कर रहे हैं? जो वो सत्ता में वापसी का संघर्ष कर रहे हैं, क्या उसमें सफल हो पाएंगे?
मैंने वर्ष दो हज़ार सत्रह के जो विधानसभा चुनाव थे उसी समय मेरे ब्लॉग पोस्ट देखिए, वहाँ ये कह दिया था कि अगले विधानसभा चुनाव में akhilesh yadav को बहुत अनुकूलता रहेगी। अब देखिए क्या है, ये वर्ष है दो हज़ार बाईस छः के अंक का। akhilesh yadav की चौबीस तारीख है, चौबीस अक्टूबर, तो यहाँ भी उनका जो अंक बना है वो छः बना है। अभी थोड़ी देर पहले भाजपा की बात की तो मैंने कहा था कि भाजपा के अंक अच्छा बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, भाजपा का मूलांक छह है, यानी भाजपा के मूलांक छह का दो हज़ार बाईस में उसे लाभ मिलना है। तो ये बात भी तय कि akhilesh yadav के मूलांक छह का उन्हें लाभ मिलना है, तो बेशक akhilesh yadav का ग्राफ बढ़ने जा रहा है और अच्छा खासा बढ़ने जा रहा है, और इतना तो बढ़ने जा ही रहा है कि जिसमें वो ये कहेंगे कि मैं मैं सत्रह की पराजय के जो घाव है उस पर मलहम लग गया, मेरे उन्नीस की पराजय के घाव पर मलहम लग गया, इतना कुछ है। अब यहाँ देखने वाली बात क्या है, क्योंकि akhilesh yadav की जब हम बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav की, तो यहाँ समाजवादी पार्टी के अंकों को नहीं भूलना चाहिए। समाजवादी पार्टी का मूलांक चार है और भाग्यांक आठ है।
अरे भाई, ये जो दो हज़ार बाईस का अंक छह है ना, ये उस चार का विरोधी है, यानी अखिलेश के खुद का जो मूलांक है वो उनकी पार्टी का विरोधी है। और दूसरी बात क्या है, ये जो वर्ष है, इस वर्ष की बात करें, चुनावी वर्ष यानी दो हज़ार बाईस, यहाँ पर समाजवादी पार्टी है उसका पूरा का पूरा प्रदर्शन अंक चार यानी राहु से प्रभावित है। अब यहाँ ये खास ध्यान देने वाली बात है, मुझे नहीं पता कि akhilesh yadav ने किसी ज्योतिषी के कहने से किया या वैसे ही किया, लेकिन पिछले वर्ष की यानी दो हज़ार इक्कीस की जो मेरी भविष्यवाणी सही हुई कि अपने बड़े, अपने पितृपुरुष शिवपाल यादव से उन्होंने हाथ मिलाया। अब यहाँ देखिए राहु की कृपा उन्हें मिल गई, तो राहु की कृपा मिलती है तो अनायास आकस्मिक और अनपेक्षित लाभ होता है, और अगर कोप मिलता है तो अनायास आकस्मिक और अनपेक्षित हानि होती है। तो यहाँ पर अखिलेश को अनायास आकस्मिक और अनपेक्षित लाभ होगा, लेकिन समाजवादी पार्टी के खुद के अंक ऐसे हैं कि वो उस लाभ के प्रतिशत को जो है, जैसे कहते हैं कि नहा धो के थ्री पीस सूट पहनकर कोई मिट्टी में कीचड़ में लिथड़ जाए तो उसका वो परिमाण कम हो जाएगा। तो वो इतना कम तो हो जाएगा कि akhilesh yadav मुख्यमंत्री के रूप में स्थापित नहीं हो पाएंगे, मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे। और एक खास बात का ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है कि इनकी पार्टी का पितृ अंक खराब है, खुद इनका अच्छा है, पार्टी का खराब है।
जी,
इसका मतलब पार्टी के जिसके ये मुखिया है पितृपुरुष, उस पार्टी का प्रदर्शन पूर्ण सफलता वाला सरकार बनाने वाला नहीं रहेगा। और एक खास बात, इन्हें अपनी पार्टी के किसी पूर्व मुखिया अथवा कोई निकट परिजन या पिता, इनसे संबंधित जो स्वास्थ्य संबंधी संकट है, कोई झटका लग सकता है, और ये झटका बड़ा या बहुत बड़ा भी हो सकता है। ये भी akhilesh yadav और समाजवादी पार्टी जो दोनों का मुखिया है, ऐसे व्यक्ति के बारे में।
यानी यानी अखिलेश यादव के जी यानी akhilesh yadav के सितारे तो अच्छे हैं, आसमान में जा रहे हैं, लेकिन पार्टी के सितारे इतने मजबूत नहीं और इसका असर जरूर पड़ेगा।